बत्तीस दिन पहले प्रयागराज के चर्चित उमेश पाल हत्याकांड में नामजद होने के बाद अतीक अहमद को साबरमती जेल से उत्तर प्रदेश की प्रयागराज ले आया जा रहा है। अतीक अहमद जानकारी के मुताबिक आज शाम तक प्रयागराज पहुंच जाएगा, लेकिन अगर बात की जाए तो किस प्रकार से एक तांगे वाले का अनपढ़ बेटा कैसे नंबर वन का डॉन बना, इसके बारे में जानते हैं। अतीक अहमद की गुनाहों की लिस्ट जितनी लंबी है, उतनी ही लंबी लिस्ट उसकी सियासी सियासी कद की भी है। उसको बाहुबली कहा जाए, हिस्ट्री सीटर कहा जाए, दबंग कहा जाए या आतंक का दूसरा पर्याय कहा जाए, ये सारे शब्द अतीक अहमद के सामने थोड़े बौने दिखाई देते हैं। अगर बात की जाए तो अतीक अहमद की सियासी रुख जो है वो इतना ज़्यादा था कि वो पांच बार से विधायक और एक बार का सांसद भी रह चुका है, और सांसद भी उस जगह से जहां से देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू चुनकर आते थे। अतीक अहमद जैसे लोग इस देश की संसद में बैठते थे, लोगों के जनप्रतिनिधि कहलाते थे। ये इस देश का दुर्भाग्य रहा है। फिलहाल योगी सरकार अतीक अहमद को उत्तर प्रदेश लाने में कामयाब हो गई है और साबरमती जेल से उसको उत्तर प्रदेश के प्रयागराज ले आया जा रहा है। योगी सरकार लगातार माफिया मुक्त प्रदेश की बात करती है, जीरो टॉलरेंस की नीति की बात करती है और सूबे में जो माफियाओं का जो कहर है उसको खात्मे की बात करती है। इस लिहाज से योगी सरकार का यह कदम बेहद ही महत्वपूर्ण बताया जा रहा है। अतीक अहमद के ऊपर तकरीबन 100 से अधिक आपराधिक मामले भी दर्ज हैं, लेकिन किसी में उस पर कोई कड़ी कार्रवाई नहीं की। उसका खौफ इतना था कि जितने भी जज उसके मामले की सुनवाई करते थे, खुद का नाम उसकी सुनवाई से हटा देते थे। दर्जन भर के करीब जजों ने उसके मामले से खुद को अलग कर दिया था। तो इन चीज़ों से आप जान सकते हैं कि अतीक अहमद का खौफ जनता में ही नहीं, जुडिशरी में भी और सियासत में भी कितना ज़्यादा था। इस मुद्दे पर आज हम लखनऊ की जनता की राय जानेंगे, उनसे पूछेंगे कि जिस प्रकार से अतीक अहमद का खौफ हुआ करता था, साबरमती जेल से उसको आज प्रयागराज ले जाया जा रहा है, लखनऊ की जनता इसके बारे में क्या सोचती है, लखनऊ की जनता का क्या कुछ विचार है इसके बारे में। क्या नाम है आपका?
सतपाल सिंह छाबड़ा।
सतपाल जी, ये बताइए जिस प्रकार से अतीक अहमद पर योगी सरकार की कार्रवाई हो रही है, बत्तीस दिन पहले उमेश पाल चर्चित हत्याकांड में नामजद आरोपी है, आज प्रयागराज लाया जा रहा है, तमाम तरह की बातें की जा रही हैं कि गाड़ी पलट सकती है, ये हो सकता है, ऐसी तमाम तरह की अटकलें लगाई जा रही हैं। क्या कुछ कहेंगे आप इस पे उत्तर प्रदेश सरकार की कार्रवाई को, पुलिस की कार्रवाई को?
पहले तो मैं विकास दुबे का भी एक मैटर खोलता हूँ। गाड़ी गिरना कोई बहुत आश्चर्य की बात नहीं है, वो तो होगा ही होगा। आगे जो उसके साथ हुआ है, जो उसके सामान, जो उसके निवास को तोड़ा गया है, वो तो सब गैर कानूनी है ना। इसमें तो बाबा की दादागिरी है ना। ये तो ये तो जायज़ तरीका नहीं है ना।
तो हम और लोगों से भी जानना चाहते हैं कि अतीक अतीक अहमद को प्रयागराज साबरमती जेल से लाया जा रहा है, क्या कुछ कहना है उनका? क्या नाम है आपका?
सीपी सिंह मेरा नाम है, मैं प्रदेश का सह संयोजक हूँ डॉक्यूमेंटेशन विभाग का, एक छोटा सा भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ।
ये बताइए, योगी सरकार ने अभी 25 मार्च को अपने एक साल दूसरे कार्यकाल के पूरे किए, तमाम उपलब्धियां सरकार ने गिरा गिनाई। ये सरकार माफिया मुक्त बात करती है, जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाती है। अब अतीक अतीक को अतीक अहमद को कानूनी प्रक्रिया के द्वारा साबरमती से प्रयागराज लाया जा रहा है, क्या कुछ कहेंगे आप इस पर?
देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये है, हमारे मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ जी के शासन में जीरो टॉलरेंस का ये चीज़ रहा है। आपने सब सुना है कि चाहे कोई भी हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, चाहे कोई धर्म का हो, किसी भी जात का हो, वो अगर अपराधी है तो अपराधी है। रह गई चीज़ जो अब अतीक अहमद के बात हो आप लोग कर रहे हैं, अतीक अहमद पर कानूनी कार्रवाई की जा रही है और उनको बाकायदे कानूनी कोर्ट के द्वारा जो है उनको लाया जा रहा है और किसी प्रकार से इसमें माननीय मुख्यमंत्री जी का हस्तक्षेप नहीं है। वो कोर्ट के माध्यम से उनको लाया जा रहा है और वो वहाँ जा रहे हैं। समझ गए आगे बात। इसमें किसी तरह का जो अफवाह फैलाया जा रहा है कि ये होगा, वो होगा, ये ऐसा होगा, ये पलट जाएगी, वो पलट जाएगी, ऐसा कहीं कुछ नहीं। ये जो चीज़ है भारतीय जनता पार्टी का, ये कभी भी इस तरह का मंसूबा नहीं रहा है। अपराधी अगर अपराध करके भागता है तभी इस तरह का कोई काम होता है। इस तरह से गलत अफवाह उड़ाने वालों की बातों को बंद करना चाहिए।
इस सरकार के कार्यकाल में बुलडोजर की कार्रवाई हमने देखी है और तमाम माफियाओं के यहाँ भी बुलडोजर की कार्रवाई हुई। अतीक के घर पे बुलडोजर गया, मुख्तार अंसारी के घर पे बुलडोजर गिरा। प्रयागराज में उसके घर में जो बुलडोजर लगाया गया, ऐसा कहा जाता था कि वहाँ पे लोगों को लाता था, वहाँ इलेक्ट्रिक शॉक देता था, लोगों को प्रताड़ित करता था। उसके बाद जो है कई केसों में नामजद रहा, लेकिन कोई बड़ी कार्रवाई नहीं हुई। तो किस प्रकार से न्यायालय की आप इस कार्रवाई को देखते हैं कि अतीक अहमद को उत्तर प्रदेश लाया जा रहा है साबरमती से?
देखिए, आप जो बुलडोजर की बात कर रहे हैं, बुलडोजर सिर्फ यही नहीं चल रहे हैं, ये गलतफहमी है।
नहीं, चलन तो उत्तर प्रदेश से शुरू हुआ।
जो भी है, आप ये देखिए, दिल्ली में भी बुलडोजर अपना चला और भी प्रांतों में लोग जो है इस इस प्रक्रिया को अपनाने जा रहे हैं। हमारे मुख्यमंत्री जी के ये जो चीज़ है, अपराधी किसी तरह का हो, उसके मकान के ऊपर, चाहे कोई किसी चीज़ के ऊपर, वो जो चल रहा है ये बुलडोजर का काम, वो हर प्रांतों में चल रहा है। समझ में आ गई बात। और रह गई चीज़ कि ऐसा कोई द्वेष के कारण नहीं किया जा रहा है। ये ये गलतफहमी आप मन से निकलवा दीजिए कि द्वेष के कारण किसी के साथ ऐसा हो रहा है। हमारी पार्टी माननीय मुख्यमंत्री जी की जी कभी द्वेष के रूप में काम नहीं करते।
सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव लगातार कह रहे हैं कि अतीक अहमद को जिस प्रकार से विकास दुबे की गाड़ी पलट गई, इस प्रकार की बातें हुई, यहाँ भी कुछ इस तरीके का हो सकता है, ऐसी बातें कर रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर
देखिए, अखिलेश यादव जी का मैं सम्मान करता हूं और वो एक पार्टी के मुख्य मुखिया हैं, सपा के वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, मैं उनका सम्मान करता हूं। रह गई रह गई चीज़ कि अगर वो क्या बोलते हैं उस पर मेरे जैसा छोटा कार्यकर्ता अगर टिप्पणी करता है तो अच्छी बात नहीं है। ये आप किसी हमारे
नहीं, वो आपकी पार्टी के बारे में बोल रहे हैं, आपकी सरकार के बारे में बोल रहे हैं, तो आप पार्टी के कार्यकर्ता होने नाते तो कुछ कह सकते हैं।
नहीं, मैं ये कह सकता हूँ, हम अपनी पार्टी के बारे में बता सकते हैं, लेकिन अब उनके बयान के ऊपर अगर मैं अपना बयान दूं, मेरी इतनी बड़ी पद नहीं है कि मैं उनका विरोध बात कर सकूं। रह गई चीज़ कि मैं ये जानता हूं कि मेरी पार्टी अच्छा काम कर रही है, कोई किसी भी पर भेदभाव से काम कर, नहीं हो रहा है। आप चाहे किसी धर्म का हो, किसी जाति का हो, हर प्रकार से उसको सुविधा दी जा रही है।
अच्छा, अखिलेश यादव कह रहे हैं कि बसपा से साठगांठ है, ये बसपा का प्रोडक्ट है, जबकि भारतीय जनता पार्टी अतीक को सपा का प्रोडक्ट बताती है। आप अतीक को किसका प्रोडक्ट मानते हैं, सपा या बसपा?
नहीं, वो तो पहले वो पहले वो बसपा में थे, पहले वो बसपा में थे। अब मैं ये नहीं जान सकता कि वो किस पार्टी में से जुड़े हुए हैं क्या नहीं है, इसके बारे में मेरे को कुछ जानकारी नहीं है।
तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि लोगों ने अतीक अहमद के इस मामले पे अपनी तरह तरह की प्रक्रिया भी दी है। और भी हम कुछ और लोगों से जानेंगे लखनऊ की जनता से। इस समय हम दारुल सफ़ा के पास खड़े हैं, विधायक निवास है, यहाँ पे कुछ लोग हैं हमारे साथ, उनसे जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले आप अपना नाम बताइए।
नसीम मोहम्मद।
नसीम अहमद जी, ये बताइए कि न्यायालय की कानूनी प्रक्रिया के तहत अतीक अहमद को साबरमती से यहाँ लाया जा रहा है, इस कार्रवाई को आप किस प्रकार से देखते हैं?
अब कानूनी प्रक्रिया है पूरी की जा रही है तो सही है भाई, उसमें क्या कोई if but cut लगाएगा भाई। कानूनी प्रक्रिया है, लाया जा रहा है कोर्ट में, उनको अट्ठाईस को पेशी है, यही कह सकते हैं और क्या कह सकते हैं।
बत्तीस दिन पहले एक हत्याकांड हुआ था, उमेश पाल हत्याकांड, उसमें अतीक अहमद नामजद हैं, सौ से ऊपर मामले हैं, लेकिन कभी कोई ठोस कार्रवाई नहीं हुई है।
वो सब कोर्ट के है, कोर्ट में हम लोग कुछ नहीं
अब जो है कानूनी प्रक्रिया के तहत यहाँ लाया जा रहा है, उनके भाई को भी जो है लाया गया, अशरफ को भी लाया गया।
लाया जा रहा है। हाँ,
बाकायदा अब सभी विपक्षी पार्टी भारतीय जनता पार्टी पे आरोप लगा रही है कि जिस तरह विकास दुबे वाले केस में हुआ, इसमें भी ये भारतीय जनता पार्टी इस तरीके से कर सकती है।
इसमें क्या कहा जाए भाई, भाजपा सरकार है, कुछ भी कर सकती है।
अच्छा, योगी सरकार के एक साल दूसरे कार्यकाल के पूरे हुए, तमाम उपलब्धियां सरकार ने अलग-अलग जगहों पे जताई, माफिया मुक्त राज की बात करती है।
कोई उपलब्धि नहीं है, वो सब दिखावा है पेपर में। अब उस तो बताएंगे वो लोग, भाजपा के लोग बताएं कितना मुफ्त किए हैं।
नहीं, आप बताइए ना, आप भी इस प्रदेश का हिस्सा, अभिन्न हिस्सा है।
नहीं मैं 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 कोई कोई माफिया मुक्त नहीं हुआ, तमाम माफिया घूम रहे हैं। विरोधी दल के नेता अखिलेश जी कहे तो थे कि टॉप टेन लिस्ट आप जारी कीजिए, कहाँ लिस्ट जारी हुआ माफियाओं का, तो कैसे माना जाए कि वो माफिया मुक्त हो गया।
दूसरी तरफ अतीक और मुख्तार के घरों पर लगातार बुलडोजर की कार्रवाई भी जारी है, कुछ लोग इसका समर्थन कर रहे हैं, कुछ लोग इसका विरोध कर रहे हैं।
सरकार है, अब सरकार उस बारे में नहीं कुछ कह सकती, सब उस बारे में नहीं बता पाएंगे, अब सरकार जाने, सरकार का।
हम कुछ और लोगों से भी जानने की कोशिश करेंगे कि साबरमती से प्रयागराज जो है अतीक को कानूनी प्रक्रिया द्वारा लाया जा रहा है और कई साल बाद जो है अतीक का फिर से जो है उत्तर, उत्तर प्रदेश आना हो रहा है, किस प्रकार से देखते हैं इस कार्रवाई को?
तो ये अच्छी बात है भाई, देखिएगा अपराध किया तो उसकी सज़ा आपको मिलेगी और मिलनी चाहिए। नहीं देती तो ये गवर्नमेंट, फिर दूसरी गवर्नमेंट, इनकी गवर्नमेंट में फ़र्क क्या रह जाएगा भाई। खुलेआम रपटा के आप किसी आदमी को सड़क पर मार रहे हो तो तुम्हारे साथ अगर इस तरीके को हो तो ये कोई अपराध नहीं, यही तभी आग माफिया राज तभी ख़त्म होगा, अभी नहीं ख़त्म है। अगर दहशत होती तो ये खुलेआम जिस तरीके से मारा गया ऐसे नहीं मारा जाता।
लगातार जो है ये सरकार माफिया मुक्त राज की बात करती है, जीरो टॉलरेंस की नीति की बात करती है, छः साल से भी ज़्यादा इस सरकार के कार्यकाल को हो सकता है, तो किस प्रकार से देखते हैं, क्या ये सरकार जो अपने बातें करती है, बड़े-बड़े दावे करती है, उस पर खरी उतरती है?
नहीं, खरी उतरती तो जिस तरीके से खुलेआम रपटा के मारा गया, तीनों सरकारी आदमी थे, गवाह वो भी सरकारी होता है और दो कांस्टेबल वो भी सरकारी थे, तीनों आदमी मार दिए गए। उनके परिवार वालों का कहा मतलब चंद हमदर्दी करने के बाद में उनका तो सत्यानाश हो गया। तो अगर ऐसे जैसे इनके जैसे आदमी को अगर जरूरत से ज़्यादा सख्ती नहीं होगी तो ये तो सदैव होगा। अभी सख्ती नहीं कायदे से, अगर माफिया मुक्त होता तो ये नहीं होता।
अतीक अहमद को जैसे गैंगस्टर या फिर माफिया या बाहुबली के अलावा वो पांच बार विधायक रहे हैं, एक बार सांसद भी रहे हैं, देश की संसद में भी जा चुके हैं, जनप्रतिनिधि के रूप में जा चुके हैं। उसके बाद नामजद होना, कई केसों में साबरमती जेल जाना और कानूनी प्रक्रिया के तहत फिर प्रयागराज आना, तो किस प्रकार से देखते हैं कि एक तांगे वाले का बेटा डॉन बनता है, उसके बाद विधायक बनता है, सांसद बनता है, फिर जेल की हवा खाता है और फिर जो है वो साबरमती से प्रयागराज आता है।
तो आज वही तो हो रहा है भाई। इस तरीके के आदमियों को अगर आप विधानसभा में भेजोगे, संसद भवन में भेजोगे तो वहाँ कानून ऐसे ही तो पास होगा ना।
अब अगर इनकी क्षमता है तो हम लोग उसको करके दिखाएं कि हम उस हम, हम उनसे अलग हैं, लेकिन अभी है नहीं। अगर होता तो ये न होता। वही फिर बात आई, भाई खुलेआम जैसे सड़क पर दौड़ा दौड़ा के मारा गया। अब अगर ये कानून शुद्ध होता तो ये थोड़ी होता। अभी वो शक्ति नहीं है, जब और शक्ति होनी चाहिए, गलत के लिए शक्ति होनी चाहिए, तभी तो शरीफ आदमी को न्याय मिलेगा। कैसे मिलेगा? नहीं, कोई आदमी कोई गवाही नहीं देगा किसी के ऊपर। और रही बिल्डिंग गिराई गई तो बिल्डिंग भाई इन्होंने भी तो कईयों को, एक नहीं, इन्होंने भी बीसों बिल्डिंगें लोगों के बुलडोजर चलवा के गिरवा दिया, ये भी आपको मालूम होगा। ये तो कोई सरकार नहीं थी, ये तो अपनी दबंगई पे दूसरों की बिल्डिंगें बुलडोजर चलवा के इन्होंने स्वतः बुलडोजर खड़ा करके लोगों की बिल्डिंगें गिरवा दी। तो अगर आज इनकी गिराई जा रही है और नाजायज बनी है तो नाजायज पे तो होगा भाई। तुम्हारी पर्सनल अगर कोई गिराई जा रही हो तो ठीक, मेरी अगर पर्सनल गड़ी हो तो, तो सच बोलने के लिए कहना चाहिए और हर आदमी को बोलना चाहिए और गवर्नमेंट को सच्चाई के साथ देना चाहिए।
सदन में जिस प्रकार से मुख्यमंत्री और अखिलेश यादव के बीच जो बहस हुई थी, मुख्यमंत्री ने सीधा ये कहा था कि जो अतीक अहमद है वो सपा का प्रोडक्ट है, जबकि अखिलेश यादव कह रहे हैं कि वो बसपा का प्रोडक्ट है। तो किस तरीके से मान रहे हैं, कौन जो है, किस सियासी दल का हाथ अतीक अहमद पे था?
देखिए, कई सियासी दल के अगर हाथ न होते तो नीचे से लेके अभी आपने कहा कि तांगे वाले, तो तांगे वाले से लेके आज वो ये बाहुबली नहीं बनता, बगैर हाथ की नहीं हो सकता है। वो हाथ सबका है, शासन प्रशासन दोनों का हाथ होता है, बगैर हाथ होए हो ही नहीं सकता है। लेकिन वही शासन प्रशासन अगर कोई दूसरा बैठा है तो उनकी जिम्मेदारी बनती कि अगर उसको हटाएं और ख़त्म करें, नहीं तो फिर तुम्हारे उनमें फ़र्क हो जाएगा, जैसे वो हो वैसे तुम, फिर आपकी बातें बड़ी बड़ी नहीं रह जाएंगी।
अच्छा, माफिया मुक्त की बात जो है ये सरकार करती है, अखिलेश यादव की भी सरकार रही थी, पाँच साल उन्होंने भी शासन किया, उनके पिताजी ने भी शासन किया था यहाँ पे। अब भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो दोबारा चुन के आई है, तो कौन सी सरकार जो है माफियाओं पे सख्ती ज़्यादा बरतती है?
देखिए, कोई कम कोई ज़्यादा, अपनों को तो सब बचाते हैं, लेकिन अगर माफिया है तो माफिया है, चाहे तुम्हारा हो चाहे पराया हो। अगर सबको आप हटाओ तब तो ठीक। अब उसमें मान लो जो इनकी पार्टी में से संबंधित हैं, आप उनको भी जैसे अब वो सपा कह रहे कि उनका आप लिस्ट जारी करो, आप लिस्ट जारी कर दो कि ये माफिया है। देखिए, कोई अगर मांग रहा है विपक्ष का आदमी तो ये आपको तो बताना चाहिए कि हाँ ये माफिया है, आप बता दो और वो कार्रवाई करो। इसीलिए जनता ने आपको चुनाव को भेजा, दो बार फिर चुनाव को भेजा, यहाँ दो बार चुन के भेजा वहाँ। आप करो तो तीसरी बार आपको हो सकता है वोट मांगने जाने की जरूरत ना पड़े, आप ऐसे चुन लिए जाओ।
नहीं, एक तरफ कहते हैं कि ये जो गुंडे हैं वो समाजवादी पार्टी के स्वघोषित माफिया हैं, और उसके बाद जब अखिलेश यादव लिस्ट मांगते हैं तो ये सरकार लिस्ट देने में आनाकानी करती है।
नहीं, देखिए, किसी पार्टी का कोई नहीं है, देखिए सब पार्टी सबको लालच है, तो इसीलिए तुमसे पूछ रहे, तुम अपने आप को तो साबित करो कि हम सही नहीं है। भाई ये गलत है तो गलत होने तो गलत वाले छोड़ दो, हम मैं लिस्ट जारी करा, हमारे इतने में इतने हैं, मैं इनको सबको निकाल दिया बाहर। अब, अब बताओ आप कि ये किसके किसके हैं, तो जो वो भी कर रहे हैं आप भी उसमें राजनीति आप भी करो, राजनीति वो भी कर रहे हैं। मारी कौन जाती? जनता सड़क पे। मारा कौन गया? वो एक गवाह। इसीलिए कोई गवाही किसी को नहीं देता। क्यों नहीं देता? इसीलिए नहीं देता, गवाही देने जाएंगे मार दिए जाएंगे, गवाही देने जाएंगे मार दिए जाएंगे। तो जनता का हम लोग सुनो, ये मैसेज जनता के लिए अच्छा नहीं है।
तो इस प्रकार तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि राजधानी लखनऊ की जनता ये साफ कह रही है कि अपराधियों पे कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन अगर आपराधिक तत्व अगर गवाहों पे भी अपने मंसूबे बरतेंगे और पुलिस प्रशासन उन्हें बचा नहीं पाएगी तो कल को किसी भी केस में कोई भी आम जनता गवाही देने नहीं जाएगी। अतीक अहमद को साबरमती से प्रयागराज ले जाया जा रहा है और उनके भाई अशरफ को भी रायबरेली जेल शिफ्ट किया जा रहा है। इस मुद्दे पर हम लोगों की राय जानने निकले हैं, लखनऊ की जनता की राय जानने निकले हैं। इस समय हम शर्मा चाय के पास हैं, लोगों से मुखातिब हो रहे हैं और लोगों से पूछेंगे कि इस मुद्दे पे क्या उनका सोचना है। अतीक अहमद को बाकायदा कानूनी प्रक्रिया द्वारा साबरमती से अब प्रयागराज लाया जा रहा है, किस प्रकार से देखते हैं?
<clears throat> देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार जो है जीरो टॉलरेंस पे काम कर रही है लगातार। कल जब से अतीक निकला है साबरमती जेल से, तब से पूरा माहौल गर्म है उत्तर प्रदेश का। उत्तर प्रदेश क्या बल्कि पूरे देश का। तो कहीं ना कहीं सबकी नज़रें, कल मैं देख रहा था, सब लाइव देख रहे थे कि कब गाड़ी पलटती है, क्या होता है। कहीं ना कहीं विकास दुबे से उसको जो है देखा जा रहा है। तो लगातार जो है झांसी जब वो आ गया, जब झांसी बॉर्डर पे पहुंचा, तब लोग ज़्यादा जो है उस पर फोकस करने लगे कि भाई कब होता है, ऐसा कब होता है। इवन जब वो पेशाब उत्सुकता थी और बड़ा बड़ा एक्साइटमेंट और बड़े मीम्स, मतलब एक तरीके से बड़ा एक्साइटमेंट का माहौल देखा जा रहा है कल से उत्तर प्रदेश में।
मतलब उत्सुकता थी कि विकास दुबे वाले केस में जो हुआ ऐसा हो सकता है,
लेकिन अभी तक जो करंट अपडेट है वो कहीं ना कहीं अब वो रात गुजर गई है, तो लोगों का कहना है कि अब संभावना थोड़ी सी कम है, मतलब गाड़ी पलटने की। तो लोगों का यही कहना है। हालांकि वो चित्रकूट अभी मैं देख रहा था, चित्रकूट पे जो ट्रैफिक जाम में फंसा हुआ है और सुरक्षा इतनी कड़ी है कि जो वो पेशाब करने गया था तो उसके पास भी काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी थी, तो उसको लेकर जो है काफ़ी मीम्स भी बन रहे हैं, हाँ फुटेज भी वायरल हो रहे हैं।
बाकायदा उसके फुटेज भी वायरल हो रहे हैं।
लेकिन कहीं ना कहीं अब कुछ जो समर्थक थे, कहीं ना कहीं जो ब्राह्मण वाला एजेंडा है, कहीं ना कहीं वो नाराज़गी भी हम देख रहे हैं सोशल मीडिया पे। वो कह रहे हैं कि नहीं वो ब्राह्मण था इसलिए गाड़ी पलटा।
अच्छा, बाकायदा सोशल मीडिया पटा हुआ है अतीक अहमद को लेकर।
हाँ बिल्कुल, इस समय देखा जाए अगर सोशल मीडिया पे आप कोई भी स्क्रॉल करते हैं तो अतीक अहमद का कहीं ना कहीं लाइव या फिर कोई ना कोई रील्स देखने को मिल रही है इस समय अतीक अहमद के ही बारे में। तो कहीं ना कहीं सारे मीडिया चैनल्स जो हैं, मेन स्ट्रीम मीडिया है, वो भी इस समय अतीक अहमद को ही कवर कर रही है। तो पूरा यूपी का जो माहौल है वो इस समय अतीक अहमद मई हो गया है, यानी योगी मई भी कह सकते हैं, बुलडोजर बाबा। तो आ, कुल मिलाकर जीरो टॉलरेंस पे काम कर रही है, अच्छी बात है योगी सरकार। अब देखना ये होगा कि अब ये जो 28 मार्च को इनको कोर्ट में पेश किया जाना है तो क्या इनको सज़ा सुनाई जाती है, और सब लोग यही अपेक्षा कर रहे हैं कि कड़ी से कड़ी सज़ा सुनाई जाए। अगर उमेश पाल में ये संलिप्त होते हैं अतीक अहमद या अतीक अहमद का कोई भी गुर्गा उसमें संलिप्त होता है तो एक नज़ीर बननी चाहिए उत्तर प्रदेश के अंदर। यही आम लोग उम्मीद कर रहे हैं उत्तर प्रदेश सरकार से।
अगर अतीक अहमद की बात की जाए तो उसका सियासी कद भी बड़ा था, पांच बार के विधायक, एक बार का सांसद, फूलपुर से वो चुन के जो है वो संसद में गया था, वहाँ से जहाँ पे पहले प्रधानमंत्री नेहरू जी चुन के जा चुके हैं। उसके बाद कई पार्टियों में उसका दबदबा भी था, कई जो ऐसा भी कहा गया कि कई जो जजें हैं उनका उनकी जो केस सुनने से मना कर देते। तो अब जो है अतीक अहमद की सुनवाई जो है वो चलेगी कानूनी प्रक्रिया आगे जाएगी, न्यायालय अपना काम करेगा और ये सरकार लगातार जीरो टॉलरेंस नीति की बात करती है, माफिया मुक्त प्रदेश की बात करती है, तो क्या लगता है कितनी बेहतर जो है अपने इस जीरो टॉलरेंस माफिया मुक्त के किरदार में ये सरकार नजर आ रही है?
हम्म। देखिए, जीरो टॉलरेंस पे लगातार तो अभी काम कर ही रही है। अब कुछ लोग जो जो अपोजिशन है, विपक्ष है, वो तो उनका तो एजेंडा है, वो भी कह रहे हैं कि एक तरीके से ये गलत है, कहीं ना कहीं वो सपोर्ट भी करते नजर आ रहे हैं कि भाई क्या भाई विकास दुबे में भी आज तक विपक्ष सवाल पूछता है योगी सरकार से, तो कहीं ना कहीं प्रेशर में भी है। तो अगर अतीक अहमद की गाड़ी पलटती तो एक बार फिर से सरकार को जवाब देना पड़ता। और बात रही सांसद रहा, सब कुछ रहा, तो हम उसका इतिहास पढ़ रहे थे, हमारी तो इतनी उम्र नहीं है कि हमने उसको देखा होगा। जब उसका दबदबा शुरू हुआ था तो देख रहे थे कि तांगे वाले का एक लड़का था जो एक प्रयागराज में बड़ा पला, बड़ा गरीब था, तो दबंगई से सपा सरकार ने उसको जो है संरक्षण दे के, सपा संरक्षण, सपा सरकार ने उसको संरक्षण दिया, एक माफिया बनाया, फिर उसके बाद फिर उसको टिकट दे दी। जब उसका एक चांद करके कोई था उसके अपोजिशन में तो उसको मार दिया था उसने, उसके बाद में फिर अतीक को टिकट दे दी। तो कहीं ना कहीं उसका ये प्रोडक्ट ही कह सकते हैं सपा का, और सब लोग देख भी रहे हैं, और, और उसका प्रोडक्ट भी है। अगर उसको टिकट ना देती तो हो सकता है इतना उसका जो मंसूबा था, जो इतना उसका जो टेरर था, वो कायम प्रयागराज के अंदर नहीं होता। और उमेश पाल में कहीं ना कहीं सबकी निगाहें भी हैं कि उमेश पाल में उसकी संलिप्तता है, क्योंकि गाड़ी भी उसके घर के बाहर मिली थी। हालांकि बचने के बहुत प्रयास किए जा रहे हैं, उनकी पत्नी ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है, अब तो कोर्ट के हाथों में है, अब देखेंगे अब कोर्ट क्या करता है। माननीय न्यायालय सबसे सर्वोपरि है हमारे देश में, और सबकी निगाहें बस न्यायालय पे हैं।
इस सरकार में माफियाओं पे बुलडोजर की कार्रवाई हुई, हमने मुख्तार और अतीक दोनों के घर पर बुलडोजर की कार्रवाई देखी। प्रयागराज में ये उसका एक घर था जहां पे वो लोगों को उठा के लाता था, उनका शोषण करता था, बाकायदा इलेक्ट्रिक शॉक देता था, कोई मामला होता था उनको बंदी बना के रखता था, उस घर पे कार्रवाई हुई।
हाँ।
उसके बाद सदन में बाकायदा मुख्यमंत्री ने खुद जो है कहा कि ये समाजवादी पार्टी का स्वघोषित माफिया है, लेकिन सपा ने इसे पलटवार किया, उन्होंने कहा कि ये ब, ये बसपा के प्रोडक्ट हैं। आपस में विपक्षी पार्टियां खेल रही हैं, मेरा नहीं मेरा नहीं, तुम्हारा है तुम्हारा है। जनता क्या सोचती है?
देखिए, जनता तो बस ये सोचती है, जनता तो बहुत सरल होती है, बहुत और सीधा सोचती है भाई।
क्योंकि इसी जनता ने चुन के उसको सदन में भी भेजा था।
हाँ, देखिए, ये लोकतंत्र है और जनता बहुत अच्छा निर्णय करती है, जनता सब जानती है और सब वो देखा करती है। और जब चुनाव आता है ना तब वो अपना काम करती है, और जनता देख रही है, लोकसभा के चुनाव भी बहुत करीब हैं। हालांकि इनकी ताबड़तोड़ बैटिंग चल रही है उत्तर प्रदेश के अंदर। कहते हैं कि जो लोकसभा का जो दिल्ली का दरवाज़ा है वो लखनऊ से निकलता है, तो कहीं ना कहीं यूपी में सब चल रहा है, पूरी पिक्चर बन रही है। अब देखना ये होगा कि अब चौबीस में क्या होगा। और बात रही वो शौक देने की, वो तो करता था, बहुत ज़्यादा आतंक तो था ही उसको, क्रूरता बहुत करता था लोगों के साथ, और उसका, उसका कुछ मतलब अच्छा नहीं रहा। अगर आप इतिहास उठा के देखेंगे तो किसी की मदद या किसी गरीब की मदद, वो एक लोकतंत्र में एक नेता था, उसको चाहिए थी कि मदद करनी चाहिए थी लोगों की। कहते हैं ना कि बुराई का अंत एक दिन जरूर होता है, और कर्म गीता में कहा गया है कि कर्म आपका पीछा करते हैं, तो वही हो रहा है, सब देख रही है जनता। तो किसी पूर्वाग्रह से ग्रसित ना होकर मैं कहना चाहता हूँ कि जो सही हो वो दे, कोई बेगुनाह ना फंसे और जो निर्दोष हो उसको सज़ा मिलनी चाहिए। उत्तर प्रदेश हमारा जो है पूरे विश्व में एक पहचान बननी चाहिए हमारे उत्तर प्रदेश की, कोई यहाँ पे मुख्यमंत्री है और सही निर्णय लेते हैं, बस यही कहना चाहेंगे।
अगले 11 महीने में आम चुनाव होने इस देश में, क्या आपको लगता है कि भारतीय जनता पार्टी जो है अतीक के मुद्दे को भुना के लोकसभा में जो है पिछली बार बासठ सीटें जीती थी, इस बार पचहत्तर का जो आंकड़ा है वो पार करने की कोशिश कर रही है?
देखिए, अगर कोई पार्टी गलत को गलत को भुना के, मतलब असत्य पे सत्य की जीत अगर करती है, अगर उसको भुना के राजनीति अगर फायदा भी मिल जाए तो क्या गलत है मेरे हिसाब से। भाई अगर उसको आप राजनीति स्टैंड कह लीजिए या कुछ भी कह लीजिए, अगर कोई हो, सपा हो, कांग्रेस हो या भाजपा हो, कोई भी पार्टी अगर किसी टेरर को या किसी ऐसे माफिया को ख़त्म करती है तो क्या गलत है, उसको राजनीति में बिल्कुल फ़ायदा मिलना चाहिए। हम भारतीय जनता पार्टी की बात नहीं कर रहे हैं, सपा अच्छा काम करे, सपा अतीक अहमद को, सपा सपा मुख्तार अंसारी को, सपा जितने माफिया हैं, जितना जो है टेरर है उत्तर प्रदेश में ख़त्म करे, उसको वोट मिलना चाहिए। हम भारतीय जनता पार्टी की बात क्यों करें? अगर भारतीय जनता पार्टी ये बात या ऐसा कर रही है तो उसको बिल्कुल चुनाव में फ़ायदा मिलना चाहिए और जनता भी यही चाहती है कि हमारी बहन बेटियां सुरक्षित रहें, गरीब को सताया ना जाए, जो जनसेवक हैं वो जनसेवक बन के काम करें, ना कि माफिया बन के काम करें। तो ओवरऑल अच्छा है सब और ऐसे चलता रहना चाहिए। और हमें लगता है कि जो भी किसी का समर्थक है ना, तो वो समर्थक किसी का अंधभक्ति नहीं करनी चाहिए। अगर आज भारतीय जनता पार्टी अच्छा कर रही है तो उसका बिल्कुल सपोर्ट करना चाहिए और उस पर निगाह भी बनाए रखनी चाहिए कि हाँ ये कब तक अच्छा कर रही है। कहीं ऐसा तो नहीं कि वो वो अपना सब समझने लगी है कि हाँ सब मेरा ही है तो अब कुछ भी करे, लेकिन अभी तक तो फिलहाल सब अच्छा है, बीजेपी अच्छा कर रही है। और बिल्कुल अगर इसको लोग स्टंट समझते हैं माफिया को ख़त्म करना, तो स्टंट है, उसको राजनीतिक फ़ायदा मिलना चाहिए। क्या गलत?
क्या नाम बताया अपना?
सौरभ वाजपेयी।
सौरभ वाजपेयी। तो सौरभ भाई ने काफ़ी अच्छी बात बताई, उन्होंने कहा कि अतीक अहमद जो एक कुख्यात अपराधी है उसको अपने कर्मों की सज़ा मिलनी चाहिए और कई आपराधिक मामले जो है सौ से अधिक उस पर दर्ज है, लेकिन कोई ठोस कार्रवाई इसके पहले नहीं देखी गई थी। और उमेश पाल हत्याकांड में नामजद आरोपी है, अगर दोषी पाया जाता है तो उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। हम और भी लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ उनके विचार हैं इस मामले में, वो क्या सोचते हैं कि अतीक अहमद पे जो कार्रवाई हो रही है, जो प्रक्रिया चल रही है, कितनी हद तक सही है और कैसे देखते हैं इसे। क्या नाम है आपका?
दुर्गा प्रसाद।
दुर्गा प्रसाद जी, ये बताइए कि अतीक अहमद को साबरमती से प्रयागराज ले आया जा रहा है कानूनी प्रक्रिया का पालन करते हुए, इस कार्रवाई को आप किस प्रकार से देखते हैं?
जो जैसा करेगा वैसा भरेगा, जिसने जैसा किया उसको वैसा परिणाम मिलेगा। और किसी आदमी को क्यों जेल से यहाँ क्यों नहीं लाया जा रहा है? तो जिसने जैसा किया है, जो उसके पूर्व जो कर्म है वो सामने है, और उसी लिए कोर्ट के आदेश पर वो लखनऊ आ रहा है, तो उसने जो भी किया होगा उसको कोर्ट सज़ा देगी।
तो ये बताइए, जिस प्रकार से सरकार लगातार बात करती है कि माफिया मुक्त प्रदेश है, जीरो टॉलरेंस की नीति हम अपनाते हैं और अपराधियों को संरक्षण देने वालों से लेके अपराधियों को भी मिट्टी में मिलाने का काम करें, तो क्या सरकार सफल हो पाई है, चाहे अतीक का मुद्दा हो चाहे मुख्तार अंसारी का मुद्दा हो?
हम्म। अभी तो नहीं सफल हो पाई जब तक कि ये अभी क्या एक यही दो नहीं है, अभी ना जाने कितने डॉन यहाँ पर हैं जो भूमिगत हैं। एक एक करके अगर सब पर ये जब ख़त्म कर देंगे तब हम सोचेंगे इन्होंने माफिया मुक्त राज्य कायम किया है।
अतीक के परिवार वालों ने सुप्रीम कोर्ट से संरक्षण मांगा है। लगातार उनकी बहन और बीवी ये बात कह चुकी हैं कि उनका एनकाउंटर हो सकता है, तमाम प्रकार की बातें चल रही हैं।
अब देखिए, उसके परिवार वाले तो ये मांग करेंगे ही, कल को मेरा ही बेटा अगर अपराधी होगा तो मेरे परिवार वाले भी यही सोचेंगे, परिवार का है। परिवार कभी ये क्यों नहीं सोचता है कि इसने अब तक जो कुछ गुनाह किया है इसको आगे रोक देते तो आज शायद ये नौबत ही नहीं आती। अगर परिवार वाले इतने ही उसके शुभचिंतक थे, जब वो इस तरह की हरकतें कर रहे थे तो उनके परिवार वाले उनको रोकते, उनके शुभचिंतक उनको रोकते, तो आज वो माफिया डान ना कहलाता, एक साधारण अतीक अहमद कहलाता।
इसके अलावा कई राजनीतिक दलों ने अतीक अहमद को संरक्षण भी दिया। वो पांच बार विधायक रहा, एक बार सांसद रहा और सदन में भी ये बात मुख्यमंत्री ने कही कि समाजवादी पार्टी का स्वघोषित माफिया है।
देखिए, मैं इस विषय में ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता, इतना कह सकता हूँ जो उस समय की हालात होंगे और जो उस समय के शासक होंगे उन्होंने उनको टिकट दिया, तो आज वो उस इसलिए उनको भी शक की नज़र से पब्लिक देख रही है। जो जैसा उन्होंने उनको क्यों टिकट दिया, जब जानते थे कि इसके ऊपर इतने मुकदमे हैं, कोई भी व्यक्ति, चाहे मैं भी हूँ, मेरे ऊपर किसी प्रकार का कोई आपराधिक मुकदमा है और मुझे टिकट कोई दे दे पार्टी वाला, तो वो क्या देख करके मुझको दिया? जो तो पार्टी को सोचना चाहिए। आज बोलने से, उनके कुछ कहने से कुछ होने वाला नहीं है।
अब सपा जो है खुद को डिफेंड कर रही है कि वो हमारे नहीं, बसपा ने उनको टिकट दिया था, बसपा का संरक्षण प्राप्त था।
अब अब वो एक दूसरे पर कितना भी बात डालें, जब तीर कमान से निकल जाता है तो लौट करके नहीं आता, बातें बनाने से कुछ नहीं होता। ये तो इतनी समझदार हैं, चाहे वो यहाँ की जनता हो, चाहे यहाँ की मीडिया हो, सब जानते हैं किसने क्या किया है। इसलिए उस उस विषय में अगर वो कुछ भी कहें कोई मायने नहीं रखता है।
धन्यवाद। तो इस प्रकार से आपने देखा तो इस प्रकार से आपने देखा कि लखनऊ की जनता ने अतीक के मुद्दे पे बेखौफ होके अपनी बातें कही और बड़े ही बेहतर तरीके से उन सभी मुद्दों को समझा और हमें बताया भी। जनता का कहना है कि अपराधी चाहे कोई भी हो, किसी भी संप्रदाय का हो, किसी भी वर्ग का हो, उसे उसके कृत्यों की सज़ा मिलनी ही चाहिए। लखनऊ से विवेक शाही, प्राइम टीवी।